एग्जाम लेते हो, एग्जाम की तरह लो, सेटिंग की तरह क्यों लेते हो इसको, मतलब लेकिन कोई मतलब नहीं है, आप लोग आवाज भी नहीं उठाते हैं। होगा तो इसके लिए आंदोलन भी करना पड़ेगा हम लोग को। आज ही भर के लिए जिंदगी है, किसी तरह उसको जी लेना है, और जो उसमें बच गया वो एग्जाम दे पाया। नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online चैनल में आप लोग का स्वागत है। तो Bihar Exam हो और उसमें घूस पैरवी सेटिंग का नाम ना आए, मतलब घूस पैरवी सेटिंग तो आजकल कुछ आम हो गया है, कोई भी लोग करा देता है और किसी का भी हो जाता है, कोई बड़ी बात नहीं रह गई है, खास करके बिहार के एग्जाम के लिए। और बिहार में एग्जाम हो और उसमें सेटिंग ना हो तब बवाल हो जाता है। सेटिंग होता है तब तो मामला शांत नहीं होता और काफ़ी लोग उससे शांति महसूस करते हैं और वो मामला उतना ज़्यादा आगे नहीं बढ़ता है। आप देख भी सकते हैं कि बिहार पुलिस का फिजिकल चल रहा है, इसमें प्रतिदिन पंद्रह से बीस लोग मतलब पकड़ा रहे हैं, धांधली वाले जो स्कॉलर को बैठाए थे वो पकड़ा रहे हैं, लेकिन फिर भी सरकार एक भी बार अपने आप से नहीं बोल रही है, पेपर में भी नहीं दे रहा है कि एग्जाम को कैंसिल करना चाहिए। कोई भी टीचर जो आपको खुद पढ़ाया है, बिहार पुलिस का क्लास लिया है, वो भी आपके लिए आवाज़ नहीं उठा रहा है कि इसको कैंसिल करना चाहिए। अब कैसा होगा धांधली, मतलब आप खुद पंद्रह बीस लोग को पकड़ रहे हैं जिसने स्कॉलर को रख के एग्जाम दिलवाया है, फिर भी आप उस पर एक्शन नहीं ले रहे हैं, तो अब कैसा धांधली आपको चाहिए। फिर देखिए कुछ दिन पहले, दो तीन दिन पहले फॉरेस्टर का एग्जाम हुआ है, उसमें भी बहुत ज़्यादा धांधली देखा गया, मतलब कि वहाँ पे एग्जाम सेंटर से निकलते ही लोग वहीं पे स्टार्ट करने लगे हल्ला करना कि एग्जाम में क्वेश्चन आउट था। कुछ देर पहले ही जो है क्वेश्चन वायरल हो गया था, Forester exam जो वनपाल का एग्जाम हुआ था, आप लोग को पता होगा अगर दिए हैं। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मतलब आज पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो इससे पहले भी मैंने एक वीडियो लाया था जिसका थंबनेल आप ऊपर देख सकते हैं, Bihar Exam में setting kaise hota h, कौन करता है, कितने पैसे लगते हैं। तो ये भी वीडियो मैंने पहले लाया था, उसी पे आप लोग के कमेंट आए थे कि बताइए इसके आगे जल्दी से वीडियो लगाइए लाइए और बताइए कि सरकार में और क्या क्या कमियां हैं। तो ये वीडियो को भी आप लोग देखिएगा, लास्ट में हम इस वीडियो के लास्ट में उसका लिंक देंगे, जरूर देखिएगा, काफी महत्वपूर्ण आप लोग के लिए, वो हेल्प भी कर सकते हैं। तो बात कर लें कि एग्जाम में सेटिंग का, तो आप देख रहे हैं कि फॉरेस्टर में बहुत ज्यादा सेटिंग हुआ, कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। बिहार पुलिस में फिजिकल में इतने लोग पकड़ा रहे हैं, मतलब कहा नहीं जा सकता है, फिर भी कोई कोई उपाय नहीं उसका हो रहा है। उसके बाद बिहार दरोगा में भी कितना ज़्यादा वहाँ पे धांधली हुआ था। इसके बाद पिछले बार जो हुआ था बिहार दरोगा पीटी में भी क्वेश्चन आउट के मामले सामने आए थे, लेकिन उसमें भी नहीं। तो आज जो हम बात करेंगे ना, वो पूरे बिहार के ऑल एग्जाम के बारे में बात करेंगे, लेकिन स्पेशल थोड़ा सा बिहार पुलिस में क्या क्या बदलाव किए जाने चाहिए और हम लोग को कितना सतर्क होना चाहिए इस एग्जाम में, तो वो सही पॉइंट को मैंने यहाँ पे लिख लिया है। इस पॉइंट को आप लोग अपने दिमाग में लिख लीजिएगा, ताकि कहीं भी आप इसका आवाज़ उठाएं तो इतने पॉइंट आपके दिमाग में होना चाहिए, क्योंकि ये हमारा हक है, इसको हम नहीं भूलेंगे। और ये जब भी बात होगा तो इतने बातों को हम जरूर सरकार के पास रखेंगे, क्योंकि पैसा लगता है फॉर्म भरने में, तैयारी करते हैं उसके लिए, आप उसके लिए सेटिंग करवाते हैं किसी और का उसके जगह पे, तो बहुत ज़्यादा बुरा भी उसको लगता है। और एक बात तो हम जरूर करना चाहते हैं, जिस भी टीचर ने आपका मतलब उसमें तैयारी करवाया होगा, आपने पढ़ा होगा उस इंस्टीट्यूट में, बिहार पुलिस का तैयारी आपने किया होगा, तो आप जरूर उस टीचर को बोलिए कि इसके प्रति आप आवाज़ क्यों नहीं उठाते हैं। आखिर हम तो चलिए आप लोग का सपोर्ट कर रहे हैं इसके प्रति, इस चैनल से जो है आप लोग का आवाज़ भी उठा रहे हो सकता है इस चैनल पे कोई स्ट्राइक भी आ जाए सरकार की तरफ से, लेकिन हम आपका सहयोग कर रहे हैं। और मेरे ही चैनल पे कुछ कमेंट भी आप लोग के द्वारा किया जाता है कि आप गलत बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, ऐसा नहीं होता है, बिहार में सेटिंग नहीं होता है। तो आप लोग खुद उस कमेंट को देखिएगा और उसका जवाब आप लोग खुद भी उसको दे सकते हैं आप लोग उस कमेंट में, क्योंकि ये हम अपने लिए नहीं कर रहे हैं, ये आप ही लोग के लिए कर रहे हैं कि ये आवाज़ जो है काफ़ी दूर तक पहुंचे और दूर तक मतलब कि सरकार सरकार तक जाए और सभी लोग जो है जागरूक हों इसके लिए कि इतने चीज़ हमको चाहिए, क्योंकि एग्जाम में इतना चीज़ जरूरी होता है, ये मेरा हक है, कोई अलग से हम नहीं मांग रहे हैं। और एग्जाम ये करते हैं तो आपको भी करना चाहिए। भाई एग्जाम लेते हो, एग्जाम की तरह लो, सेटिंग की तरह क्यों लेते हो इसको? मतलब लगता ही है कि आप सेटिंग करा रहे हैं, क्योंकि जो हम पॉइंट यहाँ पे लिखे हुए हैं ये सब नहीं दिखता है। बिहार पुलिस हो, बिहार फॉरेस्टर का एग्जाम हो, बीएसएससी का एग्जाम हो, बिहार दरोगा का एग्जाम हो, बहुत सारी कमियां सभी एग्जाम मतलब बिहार के एग्जाम में आप लोग को देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए इस पर हम लोग बात करते हैं। बता दें कि जो अभी हम बात करेंगे वो काफी हॉट मुद्दा होगा, काफी ये प्रचलित मुद्दा भी बन जाएगा आगे चल के, क्योंकि कोई इस पर बात नहीं करता है, कोई आपकी आवाज़ों को, आपके दिल की आवाज़ों को कोई भी उठाना नहीं चाहता है। बस पढ़िए पढ़िए पढ़िए, एक बार पूछिए उनसे कि पढ़ के करें क्या, सेटिंग दूसरा का हो रहा, पढ़ हम रहे, मेरा रिजल्ट नहीं आ रहा, लेकिन बताइए हमको क्या करें हम। और सभी टीचर मिलकर इसके प्रति आवाज़ उठाएं कम से कम बिहार पुलिस के लिए, क्योंकि उसके आंख से, आंख के सामने से, मतलब सरकार के आंख के नज़र में उतने लोग पकड़ा रहे हैं प्रतिदिन पंद्रह से बीस लोग, लेकिन फिर भी कोई एक्शन ले रही है सरकार? नहीं ले रही है। क्या करेगी उसका? उतने लोग जो पकड़ा रहे हैं वो तो किसी ना किसी का सीट खाए हैं, जो पढ़ने वाले लोग होंगे, स्कॉलर को बैठा के वो एग्जाम दिलवाए, लेकिन कोई मतलब नहीं है। आप लोग आवाज़ भी नहीं उठाते हैं, होगा तो इसके लिए आंदोलन भी करना पड़ेगा हम लोग को, और आप लोग का जब तक साथ रहेगा तभी हम आगे बढ़ सकते हैं, आप लोग का सपोर्ट रहेगा तभी आगे बढ़ा जा सकता है। तो कमेंट आप लोग का जितना ज़्यादा आएगा और आप लोग जितना हमसे जुड़ेंगे उतना ज़्यादा हमको समझ में आएगा कि आप लोग भी इस चीज़ में आगे बढ़ना चाहते हैं। तो सेटिंग से बचाव के बारे में बात करेंगे, मतलब किस तरह से बिहार में जितने सेटिंग होते हैं उसे बचा जा सकता है, इसके लिए आप लोग को हम सावधान करना चाहते हैं और इतने तरह के मांग भी आप लोग के द्वारा हम उठाना चाहते हैं कहीं भी जब भी यह मौका मिले। तो ये बिहार के ऑल एग्जाम में देखा जाता है, इसलिए इस पर बात करते हैं। सबसे पहला बात करते हैं कि एग्जाम में क्या खराबी होता है, कि मोबाइल अंदर कैसे चल जाता है किसी भी एग्जाम में। ये बिहार का किसी भी एग्जाम का बात करें, और ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, बहुत सारी बातें इसमें हम करने वाले हैं, आप लोग का दिमाग खोलने वाले हैं कि सिर्फ पढ़ने से अब नहीं होने वाला, साथ में आपको अपना दिमाग को भी चलाना पड़ेगा जगह जगह पे। अगर सेटिंग ही करना है तो सरकार खुल के बोल दे सेटिंग कराइए, तो सब लोग करा लेंगे सेटिंग, पढ़ने का क्या जरूरत है फिर? अगर पढ़ते हैं तो दिमाग लगाना पड़ेगा। मोबाइल अंदर लेके कैसे चल जाते हैं लोग, आप लोग बाहर में अच्छा से चेकिंग नहीं करते, और हर सेंटर पे ऐसा देखा जाता है, मतलब कहीं भी हो, कहीं पांच जगह अच्छा से चेकिंग होगा, दस जगह खराब से चेकिंग हो रहा है, और चेकिंग करने के बाद भी मतलब मोबाइल अंदर चल जाता है, मोबाइल रख लेते हैं लोग, उसके बाद यूज करते हैं उसको। चलिए ये तो हो गया कि मोबाइल पे आप लोग को ध्यान देना है, मोबाइल अंदर नहीं। और घड़ी में भी आजकल बहुत तरह के उपकरण आ गए हैं जिसका इस्तेमाल करके जो है ब्लूटूथ का इस्तेमाल करके बहुत ज़्यादा सेटिंग हो जाता है। तो वो चीज़ हम ध्यान देंगे, आप ध्यान दीजिएगा कि सरकार को आप ध्यान देना चाहिए। सरकार मतलब क्या कि आपके जितने भी छोटे से लेके बड़े लेवल के पदाधिकारी हैं जिसको आप ये काम सौंपे हैं, जैसे कि कोई इन्वेस्टिगेशन करता है, कोई वहाँ पर जाकर जांच कर रहा है, तो सबका ये कर्तव्य है कि वो सही तरीका से करे उसको, उसमें कोई भी लापरवाही नहीं बरते, चाहे वो बिहार पुलिस का एग्जाम हो, चाहे वो बिहार बीपीएससी का एग्जाम हो, ठीक है। तो इसको देखना चाहिए क्योंकि पैसे लगते हैं एग्जाम में, उसका तैयारी करते हैं स्टूडेंट।
चार चार पाँच पाँच महीना तक उसमें लगे रहते हैं लोग और काफ़ी दिन से इसको अपना सपना भी मान लेते हैं। तो मोबाइल अंदर नहीं जाना चाहिए। दूसरा बात हम करते हैं कि जैमर लगाना, मतलब जैमर तो आप लोगों में से कई लोग नहीं जानते होंगे। जैमर क्या चीज़ होता है ना, ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है, जहां पे लगता है वहां के सभी नेटवर्क फेल कर दिए जाते हैं, उतना देर के लिए आपको कोई भी नेट सुविधा नहीं मिलेगी। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, दरोगा का एग्जाम में भी इस बार क्या हुआ था कि जैमर लगा तो हुआ था, मतलब एक डिब्बा ऐसा होता है वो क्लास के बाहर आपको लगा देगा और दिखेगा आपको, उससे क्या होता है नेटवर्क सब फेल हो जाता है। लेकिन वो जैमर बस दिखावा का होता है, वो खराब रहता है, वहां पे अगर आप मोबाइल चलाइएगा तो चल जाएगा। सब जगह का हम बात नहीं कर रहे, लेकिन बहुत जगह खराबी होता है, तो उसको चेक करके आप लगाइए कि मोबाइल लेके भी अगर चल जाए विद्यार्थी तो वहाँ पे चलना नहीं चाहिए, उसका नेटवर्क फेल हो जाए। लेकिन नहीं, वो फोटो खींच के भेज देता है व्हाट्सएप पे, सब नेटवर्क वहाँ पे काम कर रहे होते हैं। तो जैमर किस काम का, ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस किस काम का, सिर्फ नाम का कि हम लगाए हैं। तो ये भी अगर गलती कर रहे हैं तो माना जाएगा कि सरकार के द्वारा ही किया जा रहा है ये सब गलती। तीसरा जो सबसे बड़ा गलती करती है सरकार और जिसे स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देता है कोई भी चीज़ स्टूडेंट को, और वो मांग भी नहीं उठा पाते हैं कि मेरे में क्या गलती है, क्यों तुम हमको छांटे हो, तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि क्वेश्चन लाने नहीं देते हैं। ऐसा कौन सा एग्जाम है भाई कि आप क्वेश्चन लाने देते हैं? क्वेश्चन अगर दे भी दीजिएगा तो क्या हो जाएगा? आपको हम बताए थे पिछले वीडियो में, जो हम वीडियो बनाए थे सेटिंग कैसे किया था, उसमें बताया था कि यूपी पुलिस का जो एग्जाम होता है उसमें कम से कम इतनी स्पष्टता तो है ना कि वो क्वेश्चन लाने देते हैं, कार्बन कॉपी लाने देते हैं और कट ऑफ शो करते हैं, आंसर की देते हैं। इतना तो कम से कम है कि हम एफआईआर कर सकते हैं अपने दम पे जाके। लेकिन इस एग्जाम में आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन भी आपको लाने नहीं दिया जाएगा, चाहे आप दरोगा का एग्जाम दे, बीएसएससी का एग्जाम दे, बीपीएससी का एग्जाम दे, बिहार दरोगा का, बिहार पुलिस का एग्जाम दे, किसी में क्वेश्चन लाने आपको नहीं दिया जाएगा, चाहे फॉरेस्टर का एग्जाम हो। उसके बाद इसमें ना कार्बन कॉपी भी ना दिया जाता है, मतलब कि कार्बन कॉपी होता है कि आप जिस क्वेश्चन को रंगे हैं, जिस आंसर को आपने दिया है, एक कार्बन कॉपी होता है, उस पर भी सेम आंसर वहां पर रंगा जाता है। तो कम से कम वो हमको दे दो कि ये मेरे प्रूफ के तौर पर है कि हमने इतना सही किया है, आपका कट ऑफ इतना था, हम इसमें नहीं आए तो हम खुद चुप हो जाएंगे। लेकिन अगर मेरा ज़्यादा आ रहा है तो हम केस करेंगे, हम वहाँ उसके प्रति एफआईआर करेंगे, हम आपसे लड़ेंगे कि क्यों मेरा आया। लेकिन नहीं, यहाँ तो सेटिंग करना है, यहाँ तो घूस लेना है सबसे। तो ये सब अगर हम दे ही देंगे तो स्पष्ट हो जाएगा और विद्यार्थी जो है सतर्क हो जाएगा, तो फिर मेरा काम नहीं बनेगा। इसलिए जो है यहाँ पे कार्बन कॉपी भी नहीं दिया जाता है, क्वेश्चन भी नहीं दिया जाता है। लेकिन नहीं क्यों दिया जाएगा, हम पैसा देते हैं, उसके लिए तैयारी करते हैं, मेरा हक है इस चीज़ को मांगना। तो कभी भी मांग उठे तो इन सारी चीज़ों को आपको मांगना है कि क्वेश्चन पेपर हमको लाने दो, ठीक है। और बने रहिएगा वीडियो में और देखिए कितनी अच्छी अच्छी बातें आपको मिलेगी इसमें, जिससे आपको सीख मिलेगा कि हमें क्या करना है किसी भी एग्जाम के प्रति और साथ में काम करना है। जितने भी आप लोग बिहार पुलिस के कैंडिडेट हैं, बिहार दरोगा के कैंडिडेट हैं, बीएसएससी के कैंडिडेट, सभी एक साथ जब हो जाइएगा ना तो सरकार को भी आप हिला सकते हैं। लेकिन नहीं, बहुत में एकजुटता नहीं है, टीचर भी आपके लिए कुछ नहीं बोलेगा, आप भी खुद के लिए कुछ नहीं बोलिएगा, तो इसी तरह से होते रहेगा। और देखते हैं बिहार पुलिस के एग्जाम में कितना भीड़ लगता है।
मतलब जब एग्जाम हुआ था इस बार बिहार पुलिस का तो पेपर में देखे थे किस तरह से लोग जो है लटक के जाते हैं ट्रेन में, मतलब लगता है कि कब कौन कहाँ पे गिर जाएगा और किसकी मृत्यु हो जाएगी। और चार पांच लोगों की तो मृत्यु इस बार हुई भी थी, लेकिन क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ। बेचारे एग्जाम देने के चलते उनको मृत्यु हो गया, उनका जो है जीवन चला गया। लेकिन सरकार इस पर क्या कुछ बोला भी, कुछ नहीं होता है, सब ऐसा ही हो जाता है, क्योंकि आप बिहार पुलिस के कैंडिडेट हैं, यहाँ पे कोई आपको देखने वाला नहीं है। जो सेटिंग देता है उसका पावर होता है, जो स्कॉलर बैठाता है उसका ज़्यादा पावर होता है बिहार के एग्जाम में। और हम एक बात बता दें, बिहार को हम ये सब चीज़ बोल के हम बदनाम नहीं कर रहे हैं। बिहार जिस चीज़ में आगे है उसको हम भी आगे बोलते हैं, उसका नाम हम भी करना चाहते हैं। लेकिन जिस चीज़ में बिहार अभी भी पीछे है, अभी भी वो चाहता है कि नहीं इस चीज़ को इसी तरह से रखे, तो उसको आगे बढ़ाना पड़ेगा ताकि इसमें सुधार हो सके। तो ये आगे जन्मों जन्म तक चलते रह जाएगा, ठीक है। इसके प्रति अगर आप लोग आवाज़ अभी से नहीं उठाइएगा तब तो ये सब चीज़ देखना चाहिए। बदनाम नहीं कर रहे हैं उसको, हम और सही रास्ता पे लाने का कोशिश कर रहे हैं। ये आप लोग समझिएगा। कुछ लोग के कमेंट थे कि आप ऐसा उल्टा बोल रहे हैं बिहार के लिए, नहीं, जिस चीज़ में खराबी हो उसको जरूर आप प्रकाश डालिए उस पर और उसको दिखाइए सरकार को कि यहाँ पे सुधार करना है। ऐसा नहीं हम बोल रहे हैं कि नीतीश कुमार ही खराब है, वो ही नहीं खराब है, मतलब आ, आपके अंडर में जितने भी पदाधिकारी हैं उस पर भी आप कंट्रोल करिए, उस पर ध्यान रखिए कैसे क्वेश्चन लीक हो जाता है, क्वेश्चन सेटर के पास पहुंचता कैसे है, जब तक आपके आदमी उसको देते नहीं होंगे, जब तक आपके आदमी के हाथ से लीक नहीं होता होगा। आईएएस में क्यों नहीं होता है, बीपीएससी में उतना लेवल में क्यों नहीं होता, तो ये सब चीज़ पे सरकार को खुद ध्यान देना चाहिए। हम बताएंगे या आप बोलेंगे तो नहीं, पहले से ही इस पर ध्यान देना चाहिए। फिर अगला हम देखते हैं, अगला जो पॉइंट है हमारा उसमें है कि आंसर की जारी करो। तुम आंसर क्यों की काहे नहीं जारी करते हो? हम जितना बनाए आप आंसर की जारी करिए, क्योंकि आयोग के द्वारा ही बहुत सारे में बीपीएससी में कह लें, दरोगा में कह लें, वनपाल में कह लें, बिहार पुलिस में कह लें, बहुत बड़े लेवल पर जो है क्वेश्चन में गलती पाया जाता है। मतलब पांच क्वेश्चन तो कम से कम आयोग के द्वारा ही गलत पाए जाते हैं। आप उसका उत्तर गलत भी दे देंगे, हो सकता है वो सही हो जाए, आप उसका उत्तर सही भी दे देंगे तो हो सकता है आयोग का उत्तर कुछ और हो, वो गलत माना जाएगा। तो इस तरह से ये भी होता है। तो आप आंसर की जारी करिए कि आपका आंसर क्या है, आप अपने मन से उसको सही नहीं करिए, अंदर ही अंदर पता नहीं चले हमको। आंसर की से समझ में आया कि आप किस में गलती की है और कौन मेरा सही है, तो आंसर की भी आप जारी कर सकते हैं दरोगा बिहार पुलिस में। फिर अगला जो हम पॉइंट पे बात करेंगे वो होगा एग्जाम ऑनलाइन करो। ये आप लोग का बहुत बड़ा मांग होगा कि एग्जाम को जो है ऑनलाइन करना चाहिए। ये है ठीक है, एग्जाम को ऑनलाइन भी कर सकता है, सकता है कि एग्जाम ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो उतना फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन कह सकते हैं कि एग्जाम को ऑनलाइन करो। आगे जितने भी एग्जाम देखे जाते हैं, एसएससी हो गया, रेलवे हो गया, ये सब ऑनलाइन एग्जाम ले रहे हैं, तो आप भी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। बीपीएससी भी ऑफलाइन अभी तक होता है, तो इसको आप बढ़ा सकते हैं, ऑनलाइन भी कर सकते हैं। लेकिन अगर इन सभी पॉइंट पे ध्यान दे दिए जाए और ऑफलाइन ही एग्जाम हो तो कोई भी वहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाला है, है ना।
फिर हम लोग बात कर लेते हैं अगले पॉइंट पे जिसका होगा
कट ऑफ शो करो। कट ऑफ तुम क्यों नहीं शो करते हो? किसी भी एग्जाम में तुम कट ऑफ नहीं बताते हो, मतलब बिहार पुलिस के एग्जाम में आप खास करके जो है कट ऑफ शो नहीं करते हैं और जिसका मन होता है उसका रिजल्ट दे देते हैं और जिसको मन होता है उसको छांट देते हैं, कोई भी कट ऑफ नहीं होगा। अरे ठीक है, आपका सेटिंग हुआ है, बहुत बड़ा लेवल पर सेटिंग हुआ तो पंचानवे कट ऑफ होगा, सौ में पंचानवे कट ऑफ, सौ करिए कि उतना कट ऑफ है, पचासी सौ करिए, सौ नहीं करते हैं कि कितना आपको हम लिए, इतने लेवल से हम ले रहे हैं और आपका इतना आया, कुछ आपको नहीं बताया जाएगा, सिर्फ इतना ही होगा कि आपका हो चुका है और आपका नहीं हुआ है। और इसमें बहुत सारे विद्यार्थी असफल हो जाते हैं, जो इसका मेरिट बना होता हो सकता है उसके पंचानवे नंबर होंगे या पचासी पे कट ऑफ गया होगा, लेकिन फिर भी उसका रिजल्ट नहीं देगा तो सोचेगा हो सकता है चौरासी होगा मेरा। इस टाइप से कंफ्यूजन हो जाते हैं। क्यों होते हैं ये? कट ऑफ शो करने के कारण। मेरा हक है, इसको तुम शो करो, हम कितना बनाए हैं नहीं बनाकर तुम एग्जाम क्यों ले रहे हो? एग्जाम ही तुम सेटिंग के तौर पर ले रहे हो, सेटिंग के जैसा ही तुम एग्जाम ले रहे हो। यही सब, यही सब चीज़ से जो है प्रदर्शित हो जाता है। आप लोग भी इस चीज़ को समझ रहे होंगे, इस चीज़ को आप बढ़िया समझिएगा। फिर आगे हम देखते हैं कि एग्जाम फी तुम पाँच सौ रुपया रखते हो, चलो ठीक है, लगभग पाँच सौ रुपया रहता है, और दरोगा में तो सात सौ रुपया भी रहता है, बीपीएससी में सात सौ रहता है, तो लगभग मान लेते हैं पाँच सौ का तुम एग्जाम लेते हो, पाँच सौ रुपया लेते हो एग्जाम में, तुम क्या चीज़ का लेते हो? एसएससी में इनकम टैक्स ऑफिसर भी बन जाता है मात्र सौ रुपया का फॉर्म भर के। आखिर तुम्हारा कितना खर्चा आता है इस ऑफलाइन एग्जाम को लेने में कि तुमसे नहीं हो पाता, और फिर भी क्या तुम्हें सुविधा देते हो? एसी लगा देते हो जहाँ पे बैठते हैं, ऐसा तो कुछ होता नहीं, लेकिन पाँच सौ रुपया लेते हो, इसके प्रति भी कोई आवाज़ नहीं उठाता। एक हज़ार भी ये लेगा ना तो फिर भी कोई नहीं बोलेगा चलो भाई भर देते हैं, बिहार पुलिस का जॉब है, हो जाएगा, ये चीज़ होता है। तो पाँच सौ रुपया तुम लेते हो और सुविधा कुछ भी नहीं, मतलब एक ट्रेन भी नहीं तुम चला पाते हो, उसके लिए बिहार में स्पेशल एक ट्रेन भी नहीं एक्स्ट्रा चला पाते हो कि विद्यार्थी जो है ट्रेन से, ये स्पेशल ट्रेन विद्यार्थी के लिए, तब ना स्टूडेंट मर जाते हैं। कितना ज़्यादा भीड़ था इस बार, अगर आप लोग बिहार पुलिस का एग्जाम दिए होंगे तो सेंटर बहुत दूर दूर दिया था इस बार, तो कितना भीड़ था आप लोगों को पता होगा कि मतलब आदमी एकदम रिस्क पर था, बस लग रहा था कि आज ही भर के लिए ज़िंदगी है, किसी तरह उसको जी लेना है। और जो उसमें बच गया वो एग्जाम दे पाया। कितने आदमी तो उसमें बेहोश हो गए, कितने आदमी को चोट आया, कितना पैर टूटा, हाथ टूटा, कोई गिर गए, कोई मर गए। इतना ज़्यादा ऐसे एग्जाम होता है बताइए, इस तरह से एग्जाम, ये कुंभ का मेला ऐसा एग्जाम होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। तो पाँच सौ रुपया तुम क्या चीज़ का लेते हो, आखिर क्या मैनेज करते हो? वो कॉपी में पेपर देते हो, उसमें भी सेटिंग हो जाता है, ना कार्बन कॉपी ना कुछ, मतलब एकदम कहा जा सकता है कि निम्न लेवल का एग्जाम लिया जाता है। और इसको अदर स्टेट के लोग अगर देख रहे होंगे इस वीडियो को तो सोच रहे होंगे कि एक बार हम भी आजमाते हैं वहाँ पर जो सेटिंग हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ पहले से हो चुकी है, इसलिए आप लोग सोचिएगा भी मत आने का यहाँ पे। तो ये सब हो गया जो इसमें किया जाता है। तो हम लोग को मांग क्या उठाना है कि इस लेवल पे हम लोग को हमेशा मांग उठाते रहना, और अपने टीचर से बोलिए जहां आप क्लास करते हैं उसको बोलिए कि ये सब पॉइंट को आप लोग भी हाईलाइट करिए ताकि ये सरकार के पास। और आप लोग मेरा साथ देने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि अगला जो भी मेरा कदम उठाया जाए आप लोग के साथ उठाया जाए और काफ़ी बड़ी संख्या में लोग हमारे साथ रहें ताकि किसी भी चीज़ का प्रभाव पड़े सरकार पर। ऐसा नहीं कि कोई भी चीज़ इतना छोटा होता है किसी भी चीज़ को इग्नोर नहीं किया जा सकता है। सरकार के आंख के सामने सब काम हो रहा है, लेकिन फिर भी सरकार चुप है, टीचर लोग भी चुप है, पता नहीं क्या होता है। बस पढ़िए पढ़िए पढ़िए। ये तो पूछिए अपने आप से, अपने टीचर से कि पढ़ के करना क्या है, सेटिंग कराना है तो पैसा कमाना है, पढ़ना नहीं है, फिर पैसा कमाना है, सेटिंग करना है तो, है ना। तो इस चीज़ को समझिएगा और जुड़े रहेगा हमसे। अगला जो भी आंदोलन होगा, चाहे कुछ किसी भी चीज़ पे हम चर्चा करेंगे, किसी भी चीज़ को हम खुलासा करेंगे तो आप लोग के बीच जल्दी से पहुंच पाएगा। तो अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो लाइक करिए और इसको सपोर्ट करने के लिए, इस वीडियो को सपोर्ट करने के लिए ज़्यादा लोगों में शेयर करिए इसको, ताकि सब सावधान हो और सभी एकजुट होकर जब आंदोलन करें, चाहे किसी भी कदम को उठाएं, तो उसका प्रभाव सरकार तक जरूर जाए, ठीक है। आप इंस्टाग्राम आईडी से जरूर मेरे जुड़ जाइए, इंस्टाग्राम का नीचे लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जाकर आप हमको फॉलो भी कर सकते हैं। वहां से क्या हुआ कि किसी भी चीज़ को हम अपडेट करेंगे मतलब फिगर के माध्यम से, तो वहां पे डायरेक्ट सूचना भी आपको पहुंच जाएगी। तो इंस्टाग्राम पे जरूर आप लोग मेरे को फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। तो अगला जो है सिलेबस पर भी वीडियो लाने वाले हैं, बिहार पुलिस का एक डिटेल सिलेबस बताएंगे जिसमें क्या क्या पढ़ना है आप लोग को। देखिए पढ़ना तो है ही, सेटिंग के माध्यम से आप लोग को रहना नहीं है जीवन भर, तो पढ़ना है ही, एक डायरेक्शन जो होगा सिलेबस के माध्यम से हम बताएंगे। और बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ, बहुत सारे वीडियोज आप लोग के लिए, दरोगा वाले कैंडिडेट के लिए, बीएसएससी के लिए, बीपीएससी बीपीएससी के लिए, सबके लिए हम लाने वाले हैं, तो आप लोग जरूर मेरे साथ बने रहिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद। इंस्टाग्राम आईडी से आप लोग जरूर जुड़ जाइएगा।